अस्रावालेकुम आजकी इस वीडियो में हम विंडोस सर्वर 2019 इसाल करके देखेंगे विंवेर में और इसका प्रासेस देखेंगे और विंवेर में किस तरह विंडोस सर्वर 2019 को इसाल के जाता है कि एक विंडोस स enorm है लंटिकरे यूपम्चीनेन्ट yet टो सबशेंगे रिखेंगे स्हे लिडियो में लिखेंगे एन बीडियो में किया घजीनेन्त च दीमाश। behथ लिडियो में गयरियो सर्वर 2022 । 3 दे नेक्स्ट और यहां पर आपको 60GB रिपारद है तो 60GB आपके देना Store virtual disk as a single file को क्लिक करना है आपको 60GB सी ज्यादा भी दिसको लेकिन 60GB लग कर कॉस्टमाइज हार्डवेर पर जाना है देन New CD DVD के पर क्लिक करना है और यहां पर Use ISO Image के पर क्लिक करना है देन Brows Brows के पर क्लिक करके यहां पर मैंने OSI Operating System ISO फाइल सीर की ही है तो यहां से मैं Windows Server 2019 चूज करूगा देन इसको क्लोड होगा Close and Finish अब यह देखे मैंने Windows Server 2019 create के लिया है जिसको उपन करूगा power all sorry एक मिस्टेक बने की है तो यहां पर Ctrl प्लस Alt करे so close green then power off Windows Server Windows Server 2019 and edit virtual machine setting then click on option and click on advanced choose the BIOS and okay अब इसको प्ले करे अब इसको प्ले करे इसे प्ले करेंगे तो यह setup स्टार्ट होजेगा loading files और view के click hold screen अब यह दिखे loading files हो रहा है इस वीडियो में हम complete process दिखेंगे Windows Server 2019 को कैसे install करते हैं यह files को load कर रहा है next install log setup is starting यहां पर यह product key माग रहा है तो फिलहाल मैं i.have product key के उपर क्लिक रहा हूँ then यहां से हमने Windows Server 2019 standard desktop experience पर क्लिक करना है standard next 64 bit को select किया then इसको accept कीजिएगा next custom installation 60 64 60 GB on the left installation start you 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 झाल झाल प्रिस्टार्टरो झाल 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 तो अभी हमें क्रिदेंशल देने हैं तो यहां पर यहां पर यहां पर यहां पर यहां पर पास्वेट ऐसा रखना है जिसमें एक क्रेक्टर कैपिटल ब्सट और ईएचरो यहां आए और से सिम्बल भी हो और कोई नमबर भी हो तो म愛 यहां पर यहां पर आष्ट करता हो लाइक इसके अंदर P at S W 0 O R D यानि के इसके अंदर नमबर भी है और इसके अंदर सिंबल और क्रेक्टर दी है तो इसको मैं इंटर करता हूँ जी तो आपकी इंसालेशन कप्रेट हो चुकी है तो यब अब हम P M P क्लिक करके Send, Control, Plus, Alt करेंगे यहाँ पे Credentials देंगे P at WS W 0 R D यह कुछ सेटिंग्स हो रही है तो कुछ देर बाद Desktop Show हो जाएगा जी तो successfully हम Install कर चुते हैं आप कुछ Servers की Settings ओपन होगी तो वो by default Open हो जाती है तो हम उसका कुछ इंगजार करते हैं उसके बाद कुछ Settings करके इस वीडियो को Stop करेंगे जी सर्वर मने जी सर्ट इसके है अब हमने जहां पर कुछ Settings करनी है जी तो इसको यहां पर Don't show this message again जहां पर क्लिक करके इसको Close कर देना है यहां पर Tools पर क्लिक करके Sorry I think Manage Manage के उपर क्लिक करके यहां पर हम Rolls and Peaches Add कर सकते हैं Then View पर क्लिक करके हम इसको कुछ यह Desktop की Setting कर सकते हैं Server Manager Properties Then Do Not Start Server Manager Automatically Logger Okay तो इसको Close करते हैं तो यह हमारे सेटिंग्स कंप्लीट हो चुकी है बाकी इसकी IP Configuration IP Setup Configuration यह मैंने CEH Practical Lab Manual में Lab Manual की प्लेलिस में सारी Configuration करके दिखा दिखा दिया है तो आप वहां पर जाकर देश करे हैं तो इस वीडियो में हमने Windows Server 2019 को इससाल करना सीखा BMW Air के अंदर झाले क हने कीर्णे में